हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ कुछ नया और आज हम Decrease करना सीखेंगे। जैसे लास्ट वीडियो में हमने सीखा था सिंगल क्रोशिया को Decrease कैसे करते हैं, इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ हाफ डबल क्रोशिया को Decrease कैसे करते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए, जिससे न्यू न्यू वीडियोस मेरे जो आते हैं उसे मैं आप तक पहुंचा सकूं। तो चलिए, हम इसे 10 चेन से स्टार्ट किए थे, लास्ट टाइम भी 10 चेन से स्टार्ट किए थे, ये वाला हम 10 चेन से ही स्टार्ट कर रहे हैं। हाफ डबल क्रोशिया की 2 लाइन हमें कर लेनी है और थर्ड लाइन में मैंने ये 1 2 3 4 किए हैं, 2 चेन लेके। चलिए स्टार्ट करते हैं Decrease करना। जैसे ये बता रही हूँ मैं कि इसका किनारी भी बहुत फ्लैट है, तो इसमें क्या करना है, आपको लूप लेना है नॉर्मल जैसे हाफ डबल क्रोशिया में लेते हैं, और फर्स्ट लूप से फर्स्ट स्टिच से एक लूप लेके नॉर्मल हमने जैसे हाफ डबल क्रोशिया करते हैं वैसे करके नेक्स्ट में हमें Decrease करना स्टार्ट करना है। 2 चेन में हमें सिंगल सिंगल लूप ले लेने हैं ऐसे। जहाँ से Decrease करना है वहाँ पर सबसे पहले हम ऐसे लूप लेंगे जैसे नॉर्मल लेते हैं, ऐसे 3 आ गए। उसके बाद आपको ऐसे ही रहना है, रखना है इन्हें, और नेक्स्ट स्टिच से फिर से एक और लूप लेंगे जैसे हम नॉर्मल लेते हैं लूप में, हुक में फंसा के लूप, ठीक है, ये एक और, तो ये हो गए हमारे पास 4। अब इन चारों में से हमें लूप लेना है, फिर से जो क्रोशिया में हमें लेके उसको चारों में से निकालना है। तो ये देखिए ऐसे लेके आपको इन चारों में से निकाल लेना है। तो ये हो गया Decrease. तो 2 स्टिचेस हमारी Decrease हो गई है, दो कम हो गई स्टिचेस। अभी हम 2 चेन लेके जैसे हम हाफ डबल क्रोशिया करते हैं वैसे ही आपको करना है। अगर जिसे हाफ डबल क्रोशिया नहीं आता है वो मेरे पिछली वीडियो को जाके ज़रूर देखिए, और जो beginners है तो वो तो स्पेशली देखिए, क्योंकि ये बहुत ही बेसिक स्टिच है जो सभी को आनी चाहिए। इसी से हम बहुत सारे डिज़ाइंस बना सकते हैं। सिंगल क्रोशिया भी आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए, उसमें कैसे Decrease करते हैं वो भी मेरे चैनल पे अपलोड है, लास्ट जो वीडियो मेरा उसी का ही है, तो आप जाके ज़रूर देखिए। ये हो गया हमारा पहला Decrease. आप चाहे तो इसको सेम ऐसे ही रहने दे सकते हैं, अदरवाइज़ आप अगली स्टिच में, अगली जो हमारी लाइन है उसमें भी आप इसको कम कर सकते हैं, जैसे अभी मैं आपको बताने वाली हूँ। तो मैंने ये क्या किया है, सेकंड लाइन में भी इसको decrease करके आपको बताया है, ताकि परफेक्ट शेप अगर आपको चाहिए है। और जो अलग अलग प्रोजेक्ट में जैसे स्वेटर हो गया, baby sweater, sleeves, neck design, उसमें आप कैसे पूरा गोलाई, पूरा वी शेप ले सकते हैं, वो इसमें हम कवर कर रहे हैं। तो ये देखिए मैंने फिर से वही चीज़, वही मेथड अपनाया है। इसमें आपको पहले चेन में भी लूप लेना है, सेकंड स्टिच में भी लेना है और चारों लूप लेके एक हमें स्टिच बना लेना है। तो ये हो गया हमारा decrease सेक्शन। तो ये ऐसे करके अब चाहे तो आप इसको पूरा सिंगल ऊपर तक ले जा सकते हैं, जैसे नॉर्मल सिलाई होती है वैसे ही कर सकते हैं। और जिससे ये ऐसे, और चाहे तो आप और भी घटा सकते हैं, पूरा वी शेप, पूरा एल शेप इस टाइप की भी बना सकते हैं। तो इसी के साथ ये वीडियो मैं यहीं पर पॉज करती हूँ। आप नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखिएगा। आने वाले वीडियो के लिए नोटिफिकेशन बेल आइकन दबाना ना भूलिए और monarch crochet को सब्सक्राइब कीजिए और इंस्टाग्राम पे भी आप फॉलो कीजिए, मेरा पेज का पूरा आप फॉलो कर सकते हैं। Thank you.